तो नमस्कार दोस्तों, DLX9 में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों मैं धीरज कुमार आज आप लोगों को पारदर्शी यानी glycerin soap बनाने के बारे में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों इसके पहले मैं इसका एक वीडियो ही बना चुका हूँ जो काफ़ी पुराना है, फिर भी बहुत लोग कहते हैं नया बताइए, नए में बताइए। तो दोस्तों मैं आपको फिर से बताने जा रहा हूँ। प्रैक्टिकल अगर आपको देखना हो तो आप पुराने वीडियोज को देख सकते हैं, हालांकि उसमें कुछ चेंजिंग है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों फिर वही बात मैं आपको बता दूँ कि जैसे पियर्स जैसे glycerin soap बताने बनाने के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ। दोस्तों इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इसे glycerin soap कहा जाता है, लेकिन इसमें ग्लिसरीन बहुत ही कम मात्रा में मिलाई जाती है, या फिर यूँ कहे तो कुछ साबुनों में नहीं मिलाई जाती है। दोस्तों अगर आपको बढ़िया क्वालिटी बनानी है तो आप नारियल का तेल ले सकते हैं या फिर इसमें कोई रिफाइंड तेल भी डाल सकते हैं। हालांकि ये महंगा बिकता है, लोग महंगा समझते हैं, लेकिन स्थिति ठीक इसके विपरीत है, बहुत ही सस्ता पड़ता है इस टाइप के साबुन बनाना। लेकिन दोस्तों अगर आप नारियल का तेल डालते हैं तो क्वालिटी बहुत अच्छी बनेगी और थोड़ी महंगा भी होगी। और इसके विपरीत अगर आप रिफाइंड तेल का इस्तेमाल करते हैं तो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होगी। तो दोस्तों चलिए मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि इसमें क्या-क्या लगती है, इसकी चरणबद्ध प्रक्रिया क्या है। अगर आपको पूरी मतलब ये लिखित चाहिए तो आप dlx9 dot in पर जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए हमें चाहिए एक तेल, ऑयल, नारियल का तेल या फिर कुछ रिफाइंड तेल भी ले सकते हैं, या फिर नारियल का तेल और रिफाइंड तेल दोनों को आप उसमें मिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों हमें तेल की आवश्यकता होती है यानी ऑयल छप्पन किलोग्राम। दोस्तों आप इसके हिसाब से अपने क्वांटिटी के हिसाब से मतलब जितनी भी बनानी हो अपनी क्वांटिटी चेंज कर सकते हैं। जैसे छप्पन किलोग्राम है तो आप अट्ठाईस किलोग्राम ले सकते हैं, चौदह किलोग्राम, सात किलोग्राम, साढ़े तीन किलोग्राम, उस हिसाब से आप ले सकते हैं। आपको जिस भी क्वांटिटी में आपको बनानी है सभी मटेरियल को आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको छप्पन किलोग्राम तेल लेनी है और उसे कढ़ाई में डाल के, उससे पहले आपको एक और प्रोसेस करनी है। इसे कढ़ाई में डाल के थोड़ी सी गर्म करनी है अस्सी, सत्तर से अस्सी डिग्री सेल्सियस के बीच में। लेकिन उससे पहले आपका एक और प्रोसेस है, जैसे सात किलो आपको कास्टिक सोडा चाहिए। दोस्तों आप चाहें तो इसमें कास्टिक पोटास लगभग पाँच किलो और कास्टिक सोडा तीन किलो, यानी पूरा आठ किलो ले सकते हैं। थोड़ी क्वालिटी भी आपकी अच्छी हो जाएगी अगर आप कास्टिक पोटास का यूज करते हैं तो। अगर आपके पास कास्टिक पोटास नहीं है तो कास्टिक सोडा आप सात किलो यूज कीजिए, एक किलो कम यूज कीजिए। तो आप सात किलो कास्टिक सोडा को पच्चीस किलो यानी पच्चीस लीटर पानी में आप घोलेंगे।
इसके लिए दोस्तों आप एक ड्रम में या फिर प्लास्टिक के टब में या फिर बाल्टी में पहले पानी को डालें 25 लीटर, फिर उसमें सात किलोग्राम कास्टिक सोडा को डालकर उसे अच्छी तरह से घोल बनाए, जिसे कास्टिक सोडा की लाई कहते हैं, यानी इसे कास्टिक लाई बोला जाता है। फिर इसे ठंडा होने के लिए पाँच से छः घंटे आपको छोड़ना पड़ेगा। दोस्तों गर्मियों में लगभग और ज़्यादा टाइम लग जाते हैं, ठंडी में चार से पाँच घंटे में भी लाई ठंडी हो जाती है। तो दोस्तों लाई के ठंडे होने के बाद से आप, जैसा मैं पहले बताऊं, तेल को गर्म करें, अस्सी डिग्री सेल्सियस के लगभग में आप गर्म करें। फिर उसमें आप जो ये लाई है, इस लाई को डालें और फिर उसे धीमी आंच पे ही चलाते रहें, चलाते रहें, मतलब धीमी आंच जलने दे और उस लाई को चलाते रहे। यानी तेल में थोड़ी थोड़ी आपको लाई डालनी है। कास्टिक सोडा की जो लाई है आप गर्म तेल में थोड़ी थोड़ी डालनी है और चलानी है। दोस्तों इसके लिए आप मिक्सचर का यूज कर सकते हैं। अगर आपको बिजनेस करना है, शुरुआत में आप हाथों से भी बना सकते हैं, क्योंकि बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। तो आप ऐसे धीरे धीरे इसे चलाते रहिए, इस साबुनीकरण की क्रिया होती रहेगी। अगर आप मिक्सचर में बनाते हैं तो मिक्सचर को चालू करके छोड़ दें, और अगर आप हाथ से बना रहे हैं तो आप मिलाए या फिर किसी दूसरे को दे दें। और फिर इसमें एक और प्रोसेस है, आप दूसरे जगह इस साबुनीकरण की क्रिया होने दें। इससे कुछ देर तक इसमें टाइम लगती है, हल्की हल्की जब तेल जमने लगे तो आप समझना कि साबुनीकरण की क्रिया होने लगी है। उसके पहले आपको एक काम करना है, बारह किलोग्राम आपको चीनी लेनी है और चौबीस लीटर पानी लेनी है और एक अलग दूसरे कढ़ाई में डाल के इसकी चाशनी बनानी है। दोस्तों ध्यान रहे, बारह किलोग्राम चीनी और चौबीस लीटर पानी, इसकी चाशनी बनानी है। चाशनी बन जाए, इसकी एक पहचान है, जैसे आप ऐसे निकालेंगे तो तार ऊपर से एक चम्मच से आप चाशनी को गिराएंगे तो तार नुमा ऐसे बन जाएगा, तो आप समझ सकते हैं। या फिर पानी में भी डालेंगे तो ऐसे तार नुमा बन जाएगा, तुरंत गलेगा नहीं, तो आप समझ जाइए कि हमारी चाशनी तैयार हो गई है। अब दोस्तों इस चाशनी में क्या करनी है, आपके पास बत्तीस लीटर अल्कोहल है। दोस्तों बहुत लोग कमेंट करते हैं कि हम अल्कोहल से कहाँ कहाँ से खरीदें। आप आइसोप्रोपिल अल्कोहल ले सकते हैं या फिर कोई भी नॉर्मल स्प्रिट आप ले सकते हैं। आप पेंट की दुकान पे जाइए, कोई भी आपको अल्कोहल मिल रहा है, स्प्रिट मिल रहा है, आप उसका यूज कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों ये अल्कोहल उस साबुन में से उड़ जाता है, अल्कोहल की बहुत ही कम मात्रा में रहती है। लेकिन अगर आप आइसोप्रोपिल अल्कोहल लेते हैं तो बहुत ठीक रहेगा और बहुत सॉफ्ट होता है, स्किन के लिए भी सॉफ्ट होता है। तो दोस्तों मेरा सजेशन है कि आप आइसोप्रोपिल अल्कोहल का ही यूज करें। तो दोस्तों आपको बत्तीस लीटर अल्कोहल जो आपकी चीनी की चाशनी बारह किलोग्राम चीनी और चौबीस लीटर पानी में जो चाशनी तैयार हुई है उसमें आप बत्तीस लीटर अल्कोहल डाल के अच्छी तरह से मिला देनी है।
अब दोस्तों क्या करनी है, आपकी जो कढ़ाई में जो तेल गर्म था और आँच भी धीरे धीरे जल रहा था और उसमें आप कास्टिक सोडा की लाइट डाल के ऐसे चला रहे हैं या फिर मिक्सचर से चला रहे हैं, वो अब साबुनीकरण की क्रिया करने लगी है, यानी कि अब जमने लगी है, पेस्ट थोड़ा गाढ़ा होने लगा है। अब उसमें आप क्या करेंगे, ये जो चाशनी और अल्कोहल का घोल है आप उसमें डालेंगे और उसे अच्छी तरह से चलाएंगे और आँच को उसी तरह जलने देना है। थोड़ी आँच आप तेज़ करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। दोस्तों अल्कोहल बहुत ही ज्वलनशील होता है, बहुत ही खतरनाक होता है, इसलिए यहाँ पे सावधानी बरतना ज़रूरी है। दोस्तों मैं ये जानकारी के लिए दे रहा हूँ, मात्र शिक्षा मात्र के लिए दे रहा हूँ जानकारी। अगर आपको बनानी है तो आप किसी एक्सपर्ट के देखरेख में पहली बार बनाएं। अगर आपको एक्सपीरियंस हो, अनुभव हो, तभी आप इस साबुन को बनाएं, क्योंकि अल्कोहल बहुत ही ख़तरनाक होता है। वो भी आग पे आपको गर्म करना है तो विस्फोट भी कर सकता है, इसलिए दोस्तों आपको बहुत ही सावधानी बरतनी है। इसके लिए मिक्सचर अच्छा रहता है ताकि उसमें बाहर से आग नहीं पकड़ पाती है। अगर आप चाहें तो इसे मिलाते समय जो अल्कोहल और चीनी की चाशनी है उस घोल में मिलाते समय कुछ देर के लिए आंच को बंद भी कर सकते हैं अपने सावधानी के लिए, और फिर आप उसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद से फिर आंच को चालू करें और आंच को तेज़ करें और इसे अच्छी तरह से चलाना है। दोस्तों इस प्रोसेस के दौरान कुछ खतरनाक गैसेज भी निकलती है। आपको मास्क, गागल्स और हाथों में ग्लव्स पहनना ज़रूरी है, बालों को भी ढकना ज़रूरी है। तो इसलिए दोस्तों आपको प्रत्येक कदम पे सावधानी बरतनी है। दोस्तों इसे चलाते रहे, कुछ समय बाद इसमें झाग बनेगा। जब ज़्यादा झाग बन जाए, मतलब पूरी गाढ़ी होने लगेगी और आपकी गाढ़ी जो मिश्रण है वो गाढ़ी होने लगेगी और <coughs> झाग बनने लगेगी। जब झाग बन जाए तो आप आंच को बंद कर दें, पूरी झाग को अलग कर लें, पूरी झाग को हटा के फेंक दें। फिर जो आपकी जो मिश्रण तैयार हुई है आप इसे किसी फ्रेमों में रख के जमा सकते हैं और उसके बाद से काट के फिर आप कोई भी शेप दे सकते हैं। आप चाहें तो हल जो सोप आती है, सोप की फ्रेमिंग जमाने वाली आती है, आप उसमें भी जमा सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से अमेजन से जाके ख़रीद सकते हैं। आप उसमें साबुन को ऐसे वो लिक्विड पोजीशन में रहेगी, गाढ़ी लिक्विड रहेगी, पेस्ट के रूप में आप उसमें डाल देंगे। लगभग दोस्तों छः से सात घंटे बाद वो आपका साबुन जम के अच्छी तरह से तैयार हो जाएगा। दोस्तों आप वो उसको करना क्या है, आपको तुरंत यूज नहीं करना है। इसमें अभी भी अल्कोहल की मात्रा होती है लगभग एक हफ्ते तक। दोस्तों एक हफ्ते तक ध्यान रखने की बात है, उसमें से अल्कोहल उड़ती रहती है। जब आप साबुन बनाएंगे तो पूरी तरह से पारदर्शी नहीं होगी, पूरी तरह से तो पारदर्शी कोई भी साबुन नहीं होती, अर्ध पारदर्शी होती है, लेकिन शुरुआत में धुंधला दिखाई देगा और एक हफ्ते तक इसमें से अल्कोहल उड़ता रहेगा। इसे छाए में सुखाना है, एक हफ्ते तक आपको छाए में सुखाना है और धीरे धीरे एक हफ्ते में इसमें से पूरी अल्कोहल उड़ जाएगी और आपका साबुन अच्छी तरह से पारदर्शी यानी कि अर्ध पारदर्शी हो जाएगा, यानी आपका साबुन तैयार हो जाएगा। दोस्तों मुझे आशा है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को अवश्य दबाएं। आपको मटेरियल संबंधित जानकारी के dlx9 dot in पर विजिट कर सकते हैं या फिर इंडिया मार्ट डॉट कॉम से भी आप मटेरियल खरीद सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए आइडिया के साथ। तब तक देखते रहिए DLX9।